अगर आप ये पांच ब्रह्मास्त्र स्पीकिंग के अच्छे से माइंड में रखते हो तो 90 आउट ऑफ 90 आपका स्पीकिंग में तो आएगा ही आएगा, बट रीडिंग में भी आपके 30 टू 32 मार्क्स आएंगे और लिसनिंग में भी 40 टू 45 मार्क्स आएंगे। बट ये मेक श्योर आपने ज़रूर करना है कि इनको अच्छे से समझना है, रिवाइज करना है, थॉरली एवरी सिंगल रूल को आपने नोटबुक में नोट डाउन ज़रूर कर लेना है सो दैट आप भूलो मत। pte speaking ऐसा मॉड्यूल है जो अगर आपको ईजिली समझ आ जाता है तो आपके 90 भी आ जाएंगे, बट अगर आप उसमें स्ट्रगल करते हो और आपको पता ही नहीं लग रहा कि कैसे उसको फिक्स करना है तो जितनी मर्जी कोशिश कर लीजिए आपके 50 आने भी मुश्किल हो जाते हैं। यही हमने देखा है over the last seven to eight years जिसमें हम पीटी पढ़ा रहे हैं बच्चों को। कई बच्चों की वॉइस ही पिक नहीं करता है एल्गोरिदम, और कई बच्चों की बिना कुछ ज़्यादा मेहनत करे Template सिर्फ यूज़ करे 90 आ जाते हैं। तो आज मैं इन्हीं SECRETS के बारे में, इन्हीं लूप होल्स के बारे में बात करूंगा कि कैसे आप एल्गोरिदम को फूल करके 90 आउट ऑफ 90 लेके आ सकते हो स्पीकिंग में। और उन बच्चों के लिए ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो स्पीकिंग में बार बार स्ट्रगल कर रहे हैं। सो मेक श्योर करिए ये वीडियो को आप सेव कर लीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर लीजिए, क्योंकि ये वीडियो उन बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी जो स्पीकिंग में स्ट्रगल करते आ रहे हैं काफ़ी टाइम से। और अगर आपने हमारे चैनल को फॉलो या सब्सक्राइब नहीं करा है तो मेक श्योर करिए कि कर लीजिए, सो दैट नेक्स्ट वीडियो जब आए आपको नोटिफिकेशन आ जाए और आप इंपॉर्टेंट वैल्यूएबल टिप्स को मिस आउट ना करें। हम एवरी ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे वीडियोस पब्लिश करते हैं। मेक श्योर करिए कि नेक्स्ट वीडियो के लिए आप इन्फॉर्म्ड हो और पहले से ही रेडी हो, सो दैट आपकी मिस ना हो कोई भी इन्फॉर्मेशन। हाँ जी, और अगर आपने कोई भी ऐसी डिफ़िकल्टी है जो अभी तक कमेंट में नहीं शेयर करी है और चाहते हो कि मैं उसके ऊपर रिप्लाई करूं, तो मेक श्योर करिए कमेंट में जाके अपने डाउट को या किसी भी चीज़ को मेंशन करिए so that I can help you. और मैं पर्सनली हर एक कमेंट को रिप्लाई करता हूँ, सो मेक श्योर करिए वो चीज़ आप डेफिनेटली करिए। जितने भी स्टूडेंट्स हैं जो स्पीकिंग की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं वो क्या करते हैं, वो एक आइसोलेशन में प्रैक्टिस करते हैं। तो उससे क्या होता है कि उससे उनको सेम Environment नहीं मिलता है, जिसकी वजह से जब वो एक्चुअल एग्ज़ाम में जाते हैं वो मिस आउट करते हैं। या फिर क्या होता है कि वो सिर्फ एक क्वाइट एरिया में प्रैक्टिस कर रहे होते हैं। लैब में जब आप प्रैक्टिस करते हो जिसमें आप में सारे बच्चे एक टाइम पे स्पीकिंग की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, वो Environment में प्रैक्टिस करना बहुत ही क्रूशल होता है। तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि whenever you are practicing for speaking, environment ऐसा हो जिसमें आपको डिस्ट्रैक्शंस हो, जैसे कि पीछे कोई म्यूजिक चला रहा है, कोई बातचीत कर रहा है, सो दैट ऐसे Environment में जब आप प्रैक्टिस करते जा रहे हो, पेपर में एक्चुअल में जाके आपको कोई डिफिकल्टी फेस ना हो। क्यों? क्योंकि एग्जाम में क्या होता है, आपके बगल में बच्चे बैठे होते हैं और वो लाउडली बोल रहे होते हैं अपने आंसर्स, जिसमें अगर आप उस चीज़ से यूज टू नहीं हुए होते तो आप डिस्ट्रैक्ट ईजिली हो सकते हो। सो, सबसे पहला स्टेप यही है कि practice in the environment which is going to help you to get prepared for your real exam. और ऐसी चीज़ आपको कहाँ मिल सकती है? ऐसी चीज़ आपको लैब्स में मिल सकती है, जहाँ पे आप स्पीकिंग के लिए अलग से प्रैक्टिस करते हो डेली बेसिस पे। सो मेक श्योर करिए कि अगर आप घर पे भी प्रैक्टिस कर रहे हो, साथ में टीवी चला लीजिए, कोई सॉन्ग्स चला लीजिए पीछे से, सो दैट आपको डिस्ट्रैक्शन और सेम Environment मिले। और ये बहुत ही क्रूशियल है आपके स्पीकिंग के स्कोर को बढ़ाने के लिए। Templates बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण रोल अदा करते हैं स्पीकिंग के अंदर। काफ़ी स्टूडेंट्स हैं जो बिना Templates के एग्ज़ाम दे देते हैं और स्ट्रगल करते हैं, या कई बार ऐसा होता है कि राइट Template ही नहीं होता। अब रिसेंटली ऐसे बच्चे भी हैं जो पुराने एक एक साल पुराने Templates यूज़ कर रहे हैं, जिसकी वजह से उनके नंबर नहीं आए। ये चीज़ों का आपको ख्याल रखना है कि अगर कोई भी, जैसे कि डिस्क्राइब में जो रिटेल में जो अपडेट्स आए हैं, वही Templates अगर आप यूज़ करोगे तो ही नंबर आएंगे। पुराने Templates जो आपके फ्रेंड ने किसने यूज़ करे हो या आपने यूज़ करे हो पहले, एक साल पहले, छः महीने पहले, वो अब नहीं यूज़ हो रहे। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि Templates आपके अपडेटेड हो। तो आप क्या कर सकते हो, Templates के लिए आप हमारी दिए गए ट्यूटोरियल्स जो अभी रिसेंटली हमने describe image और रिटेल के ऊपर बनाए हैं, उनके ऊपर जाकर, ठीक है, अच्छे से बेसिकली एक एक चीज़ को समझ सकते हो, कैसे आपने Template को यूज़ करना है, कौन से Template को यूज़ करना है और कैसे आप आज के टाइम पे भी परफेक्ट 90 आउट ऑफ 90 लेके आ सकते हो, जैसे कि हमारे बाकी बच्चों के स्कोर्स भी आ रहे हैं। बट वही Templates यूज़ करिए जो चल रहे हैं, उसको ज़्यादा पुराने Templates यूज़ करके अपने आप के लिए और दिक्कतें मत क्रिएट करिएगा इस। एक बार आपके Templates फिक्स हो जाते हैं, फिर हम बात करते हैं Fluency की। स्पीड एक ऐसी चीज़ है जो अगर आप कंट्रोल्ड या बैलेंस्ड वे में नहीं बोलोगे तो आपके स्पीकिंग में कभी भी नंबर नहीं आएंगे। ऐसे मैंने बहुत स्टूडेंट्स देखे हैं जिनकी क्लैरिटी होती है बट वो बहुत फास्ट बोल रहे होते हैं, रुकते ही नहीं है, ठीक है, क्योंकि उनको यही बताया जाता है कि आपने सबसे ज़्यादा तेज बोलना है। उससे क्या होता है कि वो स्पीड का एक रेंज होता है, अगर आप बहुत फास्ट बोलते हो तो पीटी रिकॉर्ड ही नहीं करता है आपकी वॉइस को, और सिमिलरली अगर आप बहुत ही स्लो बोलते हो तब भी आपकी वॉइस को रिकॉर्ड नहीं करता है। तो जैसे कि मैं बोल रहा था कि एक बैलेंस्ड वे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बैलेंस्ड वे में अगर आप बोलोगे तो ही आपके नंबर्स आएंगे, अदरवाइज Fluency में आपके नंबर्स हमेशा कटते रहेंगे। Fluency और स्पीड गाइज उसको एक जैसा मत समझिए। Fluency का मतलब होता है कि कॉन्टिन्यूसली बोलना, but on the other hand अगर आप लेके चलिए स्पीड वो क्या होता है, तेज बोलना या कम बोलना, ठीक है। बट आपको ये बोलना है कि एक बैलेंस्ड वे में, ठीक है, ना ज़्यादा फास्ट ना ज़्यादा स्लो, लगातार बोलना है। लगातार बोलने से ही Fluency आएगी। तो अननेसेसरली पॉजेज नहीं लेने हैं, अननेसेसरली सेल्फ करेक्ट नहीं करना है अपने आप को, हेजिटेशंस नहीं आने चाहिए। तो ये सब चीज़ों का आपने ख्याल रखना है, तब ही आपके नंबर्स Fluency में आएंगे। और अगर Fluency में नंबर आपके आ रहे हैं तो कोई भी ताकत ऐसी नहीं है जो आपको स्पीकिंग में 90 लेके आने के लिए रोक दे। तो that means Fluency सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्रूशियल कंपोनेंट है आपकी pte speaking module का। तो इसको मेक श्योर करना है कि सेम वे में ही आपने इम्प्लीमेंट करना है, जैसे कि मैंने अभी बताया, which is a balanced and a continuous manner. अगर हम बात करते हैं read aloud टास्क की या repeat sentence टास्क की, इन दोनों टास्क को टैकल करने के लिए यूनिक Strategies होती हैं गाइस, जो आपको बहुत ही ईजिली हेल्प करती हैं आपके नंबर्स को बूस्ट करने के लिए। तो read aloud की अगर मैं बात करूं, 12 वर्ड Strategy ऐसी Strategy है गाइस जो आपका काम आधे से भी कम कर देती है और ईजिली आपको रीडिंग मॉड्यूल के लिए 30 प्लस नंबर देती है। ये Strategy आपको क्या करना है कि सिर्फ और सिर्फ पहले 12 वर्ड्स बोलने हैं, that's it. काफ़ी स्टूडेंट्स आज भी इस Strategy को नहीं जानते हैं, वो पूरा बोलते हैं, बीच में अटक जाते हैं, उनको लगता है कि कंटेंट में नंबर नहीं आएंगे रीडिंग मॉड्यूल को लेकर। बट ये सारी चीज़ें गाइज बिल्कुल भी वरी करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये Strategy प्रूवन है। That means thousands of students, हाँ जी, थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट्स ने ये Strategy यूज़ करी है एंड अपने स्कोर्स लेके आए हैं। सो आपको विदाउट एनी हैसल ये इफेक्टिवली काम करेगी और आपके लिए हेल्प करेगा read aloud में ईजिली नंबर लेके आने के लिए। सो 12 वर्ड बोलने हैं, 12 वर्ड that's it, और उसके बाद नेक्स्ट चले जाना है, पूरा पैराग्राफ पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। Fluency का ख्याल रखना है, कंटेंट में मिस्टेक्स नहीं करनी है और मेक श्योर करना है कि प्रोनाउंसिएशन भी आपकी सही हो, that's it. ये आप Strategy यूज़ करिए अपने read aloud के लिए और easily you will get perfect scores. आइए बात करते हैं repeat sentences की। ऐसे ही repeat sentences में तीन यूनिक Strategies हैं जो आपको हेल्प कर सकता है बहुत ही बढ़िया तरीके से आपके नंबर्स को बढ़ाने के लिए। आपको क्या करना है, ये वीडियो जो मैंने अभी रिसेंटली बनाई है, ट्यूटोरियल, एडवांस ट्यूटोरियल है repeat sentences के ऊपर, ये वॉच करना है और आपको पता लग जाएगा कि कैसे कुछ ही एफर्ट्स के साथ आप अपने नंबर्स repeat sentence में भी बहुत ज़्यादा इंक्रीज कर सकते हो। सो मेक श्योर करना है कि ये Strategy भी आप अच्छे से पेपर से पहले रिवाइज करके जाइए, सो that आपके repeat sentences में भी नंबर्स इंक्रीज हो जाए। लास्टली गाइस हम बात करते हैं Marking Criteria के बारे में।
अब स्पीकिंग ऐसा मॉड्यूल है जो आपके नंबर्स रीडिंग को भी देता है, लिसनिंग को भी देता है। सो, आपको ये माइंड में रख के चलना है कि स्पीकिंग में अगर आपने मैसअप करा तो रीडिंग में भी नंबर्स आने का खतरा है और लिसनिंग में भी। सो, सबसे पहले क्या करते हैं, read aloud को डिस्कस करते हैं क्योंकि वो आपको मार्क्स देता है रीडिंग की तरफ। read aloud से गाइज आपको 30 मार्क्स टू 32 मार्क्स आते हैं। That means 30% of your marks of your reading module actually comes from speaking module. So ये आपको ख्याल में रखना है कि अगर कुछ भी कंटेंट में आप मिस्टेक करोगे ना तो रीडिंग इम्पैक्ट होगी। तो किसी भी हालत में कंटेंट गलत नहीं बोलना है, मिस नहीं करना है, ऐड ऑन नहीं करना है, ओके। और जितना 12 वर्ड्स में जितना बोला गया 12 वर्ड्स पूरे कंप्लीट करिए, move to the next sentence, that's it, ठीक है। और अब बात करते हैं लिसनिंग मॉड्यूल की स्कोरिंग को, जो कि आपके स्पीकिंग में से आते हैं। रिपीट सेंटेंसेस, retell lecture और आंसर शॉर्ट क्वेश्चंस, ये तीन टास्क्स हैं जो लिसनिंग मॉड्यूल को हैवीली इंपैक्ट करते हैं, हेवीली, यस। रिपीट सेंटेंसेस भी क्लोज टू 30 मार्क्स देता है लिसनिंग मॉड्यूल के लिए। retell lecture कम से कम 5 से 10, तो 40 marks of your listening module comes from speaking module from these two tasks only. And then lastly answer short questions 3 से 4 नंबर। तो आप लेके चलिए आधे नंबर 90 में से 45 नंबर तो आपके इन्हीं टास्क में से आ रहे हैं लिसनिंग मॉड्यूल के लिए। सो, आपको क्या करना है, इन सभी की Strategies जो मैंने डिस्कस करी हैं और जो मैंने ट्यूटोरियल्स आपको रेफर करे हैं उनको थॉरली वॉच कर लीजिए, सो दैट आपको समझ में आए कि हर एक टास्क को हमने कैसे परफॉर्म करना है और कैसे आप 90 आउट ऑफ 90 हर एक टास्क में लेके आ सकते हो। सो मेक श्योर करिएगा इस ये सारे के सारे रूल्स को आप थॉरली गो थ्रू करिए और रिवाइज करिए, बिकॉज ये आपको हेल्प करेगा स्पीकिंग में परफेक्ट 90 लेके आने के लिए। और अगर आप स्ट्रगल कर रहे हो अभी तक भी, ये वीडियो के बाद मेरे को 100% श्योर है कि आपके नंबर्स बढ़ जाएंगे। अगर आप फिर भी कोई डिफिकल्टी फेस कर रहे हो तो कमेंट में जाके आप अपनी डिफिकल्टी बता सकते हो, I will personally reply to it. But हाँ, हम रिसेंटली एक प्रोनाउंसिएशन के ऊपर शॉर्ट वीडियो ट्यूटोरियल बनाया है जो कि आप हमारे इंस्टाग्राम चैनल पर जाके देख सकते हो। उसका मैं क्यू आर कोड भी दे देता हूँ आपको, वहाँ पे जाइए और मेक श्योर करिए कि आप वो ट्यूटोरियल को अच्छे से वॉच करिए, बिकॉज वो आपको प्रोनाउंसिएशन में काफ़ी हेल्प करेगा आगे बेटर करने में। और गाइज अगर आप न्यू हो हमारे चैनल के लिए, मेक श्योर करिए कि आप सब्सक्राइब ज़रूर करिए। हमें मोटिवेशन तो देगा ही देगा, बट आपके लिए भी बेनिफिट है। क्यों? क्योंकि जब भी मैं न्यू वीडियो डालूंगा आपको स्ट्रेट अवे नोटिफिकेशन आ जाएगा और आप कोई भी ट्यूटोरियल मिस नहीं करोगे। थैंक यू गाइस, विशाल है फ्रॉम Vision Language Experts. आपको मैं नेक्स्ट ट्यूटोरियल में मिलता हूँ।